नमस्कार, स्वागत है आपका पौड़ी गढ़वाल के चौबट्टा खाल क्षेत्र से। आज हम आए हैं चौबट्टा खाल के देवराज खाल से पहले एक गांव पड़ता है झल्लू, वहाँ पे। आ, कल रात यहाँ पर ये घर है, ये यहाँ एक तेंदुए की घटना हुई थी, ये आप देख सकते हैं। यहाँ गाय रखी जाती है, इनको हमारी भाषा में बोला जाता है छन्नी। तो यहाँ पे ये लकड़ी के मोर सिंगार है, लकड़ी के नहीं सॉरी पत्थर के, और ये टीन लगा के इसमें बड़े बड़े पत्थरों से इसको बंद किया जाता है रात को, और एक में प्रॉपर दरवाज़ा है, तो इसको बंद कर रखा था। और ये जो गाय का बछड़ा देख रहे हैं आप, ये उसके अंदर बंद था। और किसी तरीके से तेंदुआ आया, तेंदुए ने इस टीन को गिराया या क्या करा उसने, मतलब इसको हटा दिया यहाँ से। ये तब से ऐसी गिरा हुआ है। और मैं आपको दिखाता हूँ अंदर से भी। वो बछड़ा वहाँ पर बंधा हुआ था, वो रस, वो रस्सी के साथ। उसने तेंदुए ने उसको पता नहीं उसके किस तरीके से पकड़ा कि उसका रस्सी भी खुल गई। और आप देख सकते हैं इसके नाखून मारा हुआ है। ये देखिए कैसे मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, आपको अगर दिख रहा होगा वीडियो में, ये देखिए यहाँ पर भी नाखून मारा है। और ये देखिए ये निशान, ये गले में निशान मारे हैं, उसको दर्द हो रहा है। ये देखिए गले में मतलब नाखून के निशान हैं या दांत के, पता नहीं है। दवाई लगा दी थी जिनके ये बछड़ा है। और ये रात करीब दस बजे की घटना होगी। उसके बाद ये आंगन है, तो वो उस बछड़े को तेंदुआ इस आंगन में दौड़ाता रहा। यहाँ पर उसके काफ़ी पंजों के निशान भी थे, अगर होंगे तो मैं आपको दिखाता हूँ। तेंदुए के पंजे के निशान होंगे यहाँ पर, तो मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए निशान, ऐसी दो तीन जगह थे। और किसी तरीके से वो बछड़ा अपनी जान बचा के उस तरफ भागा और वहाँ झाड़ियों में छुप गया, है ना। ऐसा होता है कि यहाँ बोला जाता है पहाड़ों में कि तेंदुए की सूंघने की शक्ति इतनी अच्छी नहीं होती है, तो वो इस बछड़े को खाली देख सकते हैं, वो तो देखी हुई चीज़ पे हमला करते हैं। और किसी तरीके से ये बछड़ा वहाँ पर छुप गया और सुबह आया। ये भी होता है कि माल जो इनके मालिक हैं वो रात को बाहर नहीं आ पाए, क्योंकि वो तेंदुआ उन पे भी अटैक कर सकता था। ये देखिए कहीं ना कहीं इस बछड़े के शरीर में उसके नाखूनों का जो जहर होगा वो फैल चुका है, तो इस वजह से वो थोड़ा ज़्यादा ही हिल रहा है।
उसके बाद सुबह होती है, जो मालकिन है वो इन, ये जो उनकी दो गायें हैं दूध देने वाली, ये और ये और ये तो बाद सुबह आ जाता है, इन तीनों को छोड़ते हैं चरने के लिए। उसके बाद दस बजे की बात है, घर से थोड़ा दूर ये गायें चर रही थी और ये ये वाली जो गाय है, ये गाय अपने घर आ जाती है भाग के। और क्यों आती है ये देखिए, हड्डी दिख रही है अंदर। इस गाय पे शायद वही तेंदुआ था या दूसरा तेंदुआ था, उसके द्वारा हमला किया गया और ये गाय सीधा वहाँ से अपनी जान बचा के बाहर आई है। ये देखिए, ये गाय किसी तरीके से और सीधा ये घर आई अपने यहाँ पे, मतलब जो जिनकी एक गाय है उन्होंने उन्होंने देखा और इन पे दवाई लगाई और जब ये भागने की कोशिश कर रही थी, शायद पीछे से भी उस पर अटैक किया गया। ये वही तेंदुआ है जिसने कुछ दिन पहले एक रास्ते पे ही शाम को साढ़े पाँच छः बजे, ये ऊपर रास्ता है, यहाँ पर एक भैया हैं, उन पे हमला किया था, लेकिन दो नेपाली भाई आ रहे थे तो उन्होंने शोर मचाया तो वो वहाँ से भाग गए थे। तो ये घटना है जो आम है पहाड़ों में। धन्यवाद।